तो कैसे हैं आप लोग आज में फिर से आचुका हूँ नूर ऑटो में और आपका पहला प्यार जो नूर के तरफ था वो बहुत ही अच्छा था इसलिए हम लोग ऑफ फिर से नया कलेक्शन लेने आके आ चुके हैं नूर ऑटो में तो आप देख सकते हैं आज हमाई तरफ क्य है आज हम लोग स्टार्ट करेंगे बैनली से और देख सकते हैं डॉमिनर एवेंजर आज बहुत ही सारा कलेक्शन हम लोग अच्छा अच्छा प्रिमियम कलेक्शन भी आपको दिखाने जाएंगे थोड़ा हाई रिंज में आते हैं चलिए स्टार्ट करते वीडियो आप मुला मुलागात करते हैं यहां के सेल्स परसीनी के नाम है मिष्टा है मुलागात करते हैं यहां के सेल्स परसीनी के नाम है मिष्टा चिरंजीत तो चिरंजीत कैसे हैं आप कैसे हम तेक दब मस्त है और आपका जो पहला जो रिस्पोंस था ना वह बहुत ही अच्छा था हमारे वीवर्स लोग ने आपको बहुत प्यार दिया और हम लोग फिर से आपके पास आ चुके हैं और आपके पास आज हम लोग देख पार है बहुत ही अच्छा अच्छा कलेक्शन है और आप लोगों के पहले जो वीडियो था वह भी बहुत अच्छे थे ठीक है उसके वज़े से हमारे बहुत कस्टमर आए गारी भी गये और एक्सेंज भी किये बहुत फेसलिटी में हम लोगों को भी मिला आपके यूटीब की तरफ से बहुत ही अच्छा आप देख सकते हैं क्रेजी कार और आटो नूर आटो हम लोग का प्यार अब ऐसे ही बनता रहेगा और चलता रहेगा तो आज चिरन जीद्दा आज आप कौन-कौन सा कलेक्शन ह अब जार है आज हम लोग डॉमिनर बेने्ली अबेंजर है और टूटो एंडी पाल सार आटवानफाइब साओंटी तरह कुछ हम लोग दिखाएंगे अचंगे तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं यह डॉमिनर ब्लैक कलर का इसका क्या डिटेल होने बीडेल होने वाला है दोमेनर का 400cc का बाइक है 2018 का गारी है 15000 किलोमीटर चला है और इसका पराइस परेगा ABS भी है और इसका पराइस परेगा 1.000.000 दस अजार में आप देदेंगे क्या आप देख सकते हैं श्रीफ एक लाग दस एयर में डॉमिनर 400 श्रीफ 15,000 किलोमेटर देख से ब्लैक कलर में बहुत ही जबर्दस गाड़ी में इसलिए तो मैं हम बहुता हूं कि ना प्यार से ना तकरार से हम तो डरता हैं श्रीफ नूर अटो के प्राइस से आप देख सकते हैं डॉमिनर 400 तो प्यार तो दिए दिए ग्रीन कलर की तरफ आते हैं और बटाईए चिरंजित यह बैनली 300 यह तो डिमांडेबल बाइक एक दम मतलब इसके लिए प्यार तो बहुत ही सारा रहता है तो इसका प्यार की तरह हमारी थोड़ा प्राइब बढ़ा दीजिए यह यह बैनली 300 है अच्छा खास सा बाइक है प्रोफ्रेस कंडिशन है कुड़ा और 20,000 किलोमेटर चला हुआ है तो यह जो बैनली है यह टॉप मोडल डबल डिस्क के साथ आता है फ्रेंट हां यह टॉप मोडल आपका है ना तो इसके एक्स्ट्रा क्या फीडिंग्स लगा हुआ है एक एक्स्ट्रा जो ले प्राइस पड़ेगा एक लाग पंचास हजार किलोमें डेजल माख रुप में यह बैनली अब देंगे और आप इसका एकजोस्ट हमारा वीवर्स को सुना सकते हैं इसका आवाज कीसा एक बार आप देख सकते हैं वैनली 300 का आप इसका आवाज सुन लिजे बहुत ही आपने यह आवाज तो सुनी लिया आवाज के साथ साथ प्राइज भी आपको हमने बता ही दिया स्रीफ डेल लाग रुप है यह बैनली आपको मिलेगा उसके बाद दादा हम लोग आते हैं एवेंजर 220 क्रूज में इसका क्या डिटेल होने वाला यह अच्छा खासा कॉंडिशन है दो आजार का मॉडल है इसका प्राइस क्या होने वाला इसका प्राइस सेवेंटी थाउजन पड़ेगा सकतर हजल पर मोडल है दो आजार अठ्रा का मॉडल है एंड का होगा किलोमेटर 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 कर देंगो कोई अवेंजर और दिखाई देरा वह स्टीट मॉडल है दूसरो कोड़ी सीसी का है और 17 का गाड़ी है और उसका पड़ेगा 65,000 पड़ेगा स्रीफ 65,000 पड़ेगा तो अगर थोड़ा प्यार मॉपबत से करेंगे तो थोड़ा कम कर देंगे ना ओके कर देंगे तो प्यार मॉपबत तो हमारा नुर्टों के साथ चलता रहेगा और बनता रहेगा तो प्राइजेज भी वैसे का वैसे ही कम होता रहेगा तो आईए देंगे इसको उसके बाद एक और देख रहे हैं अवेंजर मतलब आज थोड़ा बहुत लगता एवेंजर से प्यार ज्यादा होते जा रहा है लगता हमारे यहां पर बहुत ज्यादा बिकती है और एक सिंज भी बहुत ज्यादा होती है इसलिए और हम लोगों का बहुत और डीटेल होने वाला है वहां थोज बाइक है 2017 का मोटल है और वह बेंजर का उसका पड़ेगा 65,000 पड़ेगा 65,000 डाटा का मॉटल है 27 का क्रूज ब्लेक कलर आप देख सकते हैं थोजन 220 क्रूज है यह ब्लैक कलर का स्रीफ स्रीफ सिक्स्टी थाउजन साथ है यार रुपय में इसके बाद दादा एक और रेड कलर का एवेंजर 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 बोल बोल कि आप मुझे ठका देंगे अग्दम लगता है आज वह देड़ सो सीची का है और वह स्रीट मॉडल ह है 2008 का मॉडल है और उसका पड़ेगा 62 थाउजन पड़ेगा इसको साथ कर दीजिए दादा हमारे लिए कर दीजिए आप जोई कस्टोमर आएगा विवार आएगा हम लोग कर देंगे मेरा प्राइजेस भी आप समझ लिए मतलब मेरा भी बात आप समझते हैं तो आप इसको है 2017 का मॉडल है श्रीब 10,000 किलोमेटर चला हुआ है और पेपर भी बहुत अच्छी खासियत है और इसका प्राइस पड़ेगा 68,000 पड़ेगा प्यार महबत चलता रहे और बनता रहे गा उसके बाद तो आप दादा आरवन फाइब इसका थोड़ा लाइटिंग देख रहे है इसका लाइटिंग इसका बहुत ही लाइटिंग सजा हुआ है और आपको देखी रही है इसका इंडिकेटर और चोक सब बतलाब यह जो अब थोड़ा कलर भी देख सकते हैं और गाली आगे से थोड़ा लाइट भी मार रही है मतलब थोड़ा रंगीला टाइप की यह परसन थे जिन्हों ने यह गाली लिया था आप देख सकते हैं श्रीफ पैंसाट है रुप्या में तो दादा आते एक बहुत ही डिमांड और म बढ़ी जा रहा है तो थोड़ा माईलेज वाला भी दिखाया जाए तो डिसकवर डिसकोबर हंडे 10 सी का बाइक है दो अज़ा 10 का मोडल है और कंडिशन इंजिन कंडिशन टायर फायर भी नियू है ज़का आपके पास अब आया है अब आया है अब इसका सर्वेसिंग होना सब्सक्राइब कर देंगे और यह स्रीप 18,000 में पड़ेगा अब थोड़ा थोड़ा लगता है कि पर भी इसका सब कुछ ओक है ठीक है थोड़ा बहुत नूर प्यार भी ला रहे है और प्राइज भी थोड़ा-थोड़ा कम किये जा रहे है तो चलिए ऐसे ही प्यार बनाए रखे नूर ओटो के तरह और मेरी की तरफ भी तो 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 अगले बार भी हम लोग आरवन फाइब का थोड़ा लाइन लगा थे इस बार भी थोड़ा आगे एक आरवन फाइब का धमाका तो आप देहीं दिया है एक और आरवन फाइब वर्सन फ्री यह ब्लू कलर किसका के यह श्रीप और श्रीप दो आजार किलोमेटर चला हुआ है और फाइब साल का इंसुरेंस भी इसके साथ है पेपर भी स्वाब ओके है कैस का गाड़ी है और इसका प्राइज होने बाला है एक लाग ट्वाइब थाउजन पड़ेगा मतलब एक लाग पचीश एर में आप ग सबसे खासियात है इसका गाड़ी उसकी खूब शूर्थी को बढ़ा रहा है एक दमेक देख सकते हैं अब जो है ना नूर आटो में अब आपको प्राइज का कोई टेंशन नहीं है प्राइज अब आपको आपके ही मन पसंद प्राइज में आपको यह गारी मिलने वाला स्रीफ साथ है यह अब आप देख सकते आरवन फाइज वर्सेंट टू 2015 का उसके बाद आते होंडा का हॉर्णेट ब्लू कलाइट और स्पेशल एडिसन का हॉर्णेट है बीए स्फोर्ड का लास्ट मॉडल है एलीडी हेडलाइट है 2019 का बाइक है और वह श्रीफ 15,000 किलोमेटर चला ह अब डेट है सब अच्छा यह लगता है कि आपके पास आने पर पेपर कर नहीं होता है और फास्ट ओनर का बाइक है और पेपर हम लोग हमेसा अपडेट रखते है तो आपका गाड़ी के लिए बी कोई समस्था नहीं है कोई प्रॉब्लम ने अब लोग आई गाड़ी लिए और नामचेंज हम लोग कर देंगे ओके जितनी काते हैं अब अब यह गाड़ी आप लीजिए हम लोग बोल देदें यह गाड़ी बहुत ही अच्छा कंडिशन है एकदम न्यू गाड़ी है दोजार कूडी का गाड़ी है बहुत ही अच्छा कंडिशन नौहजार किलो सब्सक्राइब और इसका प्राइस पड़ेगा 75,000 और नय का प्राइस कड़िब कड़िब एक लाग 24,000 का कड़िब है एक दम नहीं बाइक है 9000 किलोमेटर चला हुआ है और इंसुडेंस भी 5 साल का फास पाटी का इंसुडेंस है और बहुत ही अच्छा कंडिशन भी है इंजीन का कंडिशन भी बहुत ही अच्छा पड़ेगा श्रीप 80,000 पड़ेगा अब देख सकते हैं एक्स्ट्रीम एकडम नहीं नहीं दुलान श्रीप 80,000 पड़े जाईए उसके बार आते हैं डिसकोबर 150 और भाइजार देया है और उसका दो टायार भी न्यू अच्छी कंडिशन की है और वह 2015 का बाइक है श्रीप और श्रीप 37,000 में पड़ेगा श्रीप 37,000 में पड़ेगा श्रीप 37,000 में पड़ेगा इसका टायर आगे और पीछे दोनों तरफी नया टायर लगा हुए यहां पे अब लोग आईए और यहां से बाइक लीजिए पेपर भी हम लोग अच्छे कंडिशन खासियाद देते ह हैं और हमारे वोपर भरोसा रखिए हम लोग गरी का नाम चेंज नाम टंसपर सब कुछ हो जाएगा और वो जल्दी कर देंगे भरोसा है तभी आपके पास आते हैं नहीं तो ऐसा तो बहुत सारा डिलर है जिसके पास हम लोग वीडियो जाके बना सकते हैं लेकिन नूर आते हैं तो थोड़ा बहुत तो द्धा सस्ता वाला गाड़ी भी हमारा विवर तो पसंद करता है तो द्धा जस्ता में आज आपके पास कौन-कौन सा गाली होने वाला है आपके डेर्सो का मॉडल है अपाल्शा देर्सो और 2000 घ्याड़ा का मॉडल है और गारी की इंजिन कॉंडिशन बहुत ही अच्छा है पेपर भी सब ओके हैं और इसका प्राइस पड़ेगा श्रीप और सिफ 25,000 पड़ेगा पड़ेगा अब देख सकते हैं पल्सार देड़ सो श्रीफ 25 एरवे मैं अब नूर अटो में धीरे धीरे हम लोग प्राइजेस के करीब आ रहे हैं और आपको प्यार के लिए हम लोग और भी कम प्राइजेस एक और गारी दिखाने जा रहे हैं पल्सार 135 एलेस है और यह ब्लैक कालर है फोल्ड भाल्प का इंजिन है ओटो चोख है गारी का कॉंडिशन बहुत अच्छा है दो टायर भी नए है और इसका इसका भी पड़ेगा 25,000 पचीश एर में यह भी एक दम देखिया अब हम लोग दिये दे धमाका पे चले जा रहे हैं कड़ी पंचा पंचास और पच्पन किलोमीटर चला जाएगा एक सुपैटिस का सिसी का चापकाड़ी होता है पचास से पच्पन माईलेज इसको देना जायज है जायज है और यह भी 25,000 पड़ेगा पंदरा साल का बाइक है अब देख सकते हैं तीन थो ब्लैक ब्यूटी पलसर 150 135 135 ले जाएए श्रीफ 25,000 रिप्या में नूर आटो से अब मत बोलेगा कि प्राइज ज्यादा है तो चिरंजिद्धा थोड़ा बहुत तीन धमाका देने के बाद अब हम लोग एक और छोटा सा विक्रांद की तरफ आते हैं यह बाजाज विक्रांद है और डेड़ चाड़ी और फ्रेज कितना यह गाड़ी इंजन कंडिशन भी बहुत ही अच्छा है इंजन कंडिशन और श्रीफ 52,000 में पड़ेगा बावान है यह बावान हजन में इसको थोड़ा रांद फीगर में कर देजगा हमाना को कर देंगे आपके लिए हम लोग कर देंगे पचा तो आपको हमारा ये नूर आटो का कलेक्शन क्यूंकि अब जो हो रहा है ना नूर आटो में हम लोग थोड़ा-थोड़ा चेंजिस भी ला रहा है अब सकते हैं हमारे प्राइजेज और हमारे स्टोक्स में बहुत चेंजेज आया है और अब देख सकते हैं हमें अपनों बेलेंनी दिखाया हमें आपको डामिनोर दिखाया और हमें वहाँ पे जरूर से जरूर आप उसे बात करेंगे तो चलिए मिलते हैं निक्स वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई and see you